नमस्कार साथियों, एक्जामपूर के ओनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है, मैं हूँ चंदर शेकर, साथियों एक्जामपूर ISPCS चैनल आप लोगों के लिए हर रोज एक बर्निंग इशू लेकर के आता है और आज के सेशन में, आज के इस बर्निंग इशू के सेशन में हम बात कर रहे हैं, अमेजन वर्षा वन के बारे में, अगर बात कर हूँ, अगर इसके विस्तार की बात करूँ, तो ये कुल विश्व के नौ देशों में, नौ देशों में विस्तरित है, वो देश कौन कौन से हैं, बोलीबिया, पेरू, इक्वाडर, कोलंबिया बेनेजुएला, गुयेना, सूरिनाम, फ्रेंच गुयेना और ब्राजीर, टोटल 9 ये देशों में फैला हुआ है, लगभग 60 लाख के करीब इसका वर्ग शेत्रफल है, ये दुनिया में यानि की पूरे बिश्व में 20 प्रतिशक ऑक्सीजन की सप्लाई करता है, यानि की ऑक् सबके लिए जरूरी है, इसके साथ साथ इस वर्षावन का सबसे जादे जो महतों माना जाता है, वो ये माना जाता है, कि ये CU2 का आउशोशन करता है, लेकिन नेचर नामक एक पत्रिका में एक शोध प्रकाशित हुआ है, और उस शोध की बात करूं, तो नेशनल इंस्टि कामी में ये प्रकाशित हुआ है, ये जो शोध रिपोर्ट प्रकाशित हुई है, लगभग इसके लिए 600 दिवस उडान भरा गया, और उसके आधार पर, यानि कि उडान के आधार पर जो आकड़े प्राप्त हुए, उसी के आधार पर ये कहा गया है, कि अमेजन वर्षाव कारबन जितनी मात्रा में ये कारबन का और शोशन नहीं करते हैं, उससे अधिक ये कारबन वातावरण में छोड़ रहे हैं, सवाल ये उठता है कि कारण क्या है, दरसर जो नेचर पत्रिका में शोध प्रकाशित हुआ है, उसके आधार पर ये कहा गया है, कि अमेजन साथ अगली फसल के लिए खेत को तयार करने के लिए इन बनों में आग लगाया जा रहा है, और उस आगजनी की घटनाओं से अलग-अलग शेत्रों में बड़े पैमाने पर कारबन का उत्सरजन हो रहा है, ठीक है, ये समस्या देखने को मिल रही है, अब अगर बात कर लें जो हाइलेंड है, आप देखेंगे, उत्तर में ये गुयाना हाइलेंड तक ये फैला हुआ है, दक्षण में बात करूँ, तो ब्राजील के केंदरी पठार तक इसका विस्तार हुआ है, और इधर की बात करूँ मैं यदि पुर्व दिशा की बात करूँ, तो पुर्व पश्चिम में यह एंडीज परवत, एंडीज परवत से घीरा हुआ है, या एंडीज परवत तक विस्तारित है, अब जो समस्या आ रही है, जो बिश्व में सबसे जादे माना जाता है कि 20 प्रतिसत ये ऑक्सीजन का उत्पादन करता है, अब ऑक्सीजन के वज़ाए ये ज इतना ही अगली सेशन में फिर मिलेंगे, नमस्कार